इस वीडिसमे में देखेंगे कि हम जावा में user से कैसे ले सकते हैँ, क्योंकि बहुत ही important part होता है किसी की programming language का. So, हम जावा में user से input दो तरीके से ले सकते हैं. एक हम utile package का use कर सकते हैं, दूसरा हम I o package का use कर سकते हैं जावा में. यूटिल पैकेज के अंदर एक क्लास होती है जिस क्लास को बोलते हैं हम स्कैनल क्लास और आयो पैकेज में एक होता है बफर डीडर क्लास जिसका हम यूज करके यूजर से इंपुट ले सकते हैं है इस प्रोग्राम के लिए नेट बेंस आइडि यूज करने के बार हम की य करेंगे हम डेमो देखेंगे कैसे हम अपने प्रोग्राम में यूजर इन्पुट ले सकते हैं जावा के प्रोग्राम Mink करके, Java की Programming करके So, यहाँ पर हम क्या करेंगे सबसे पहले हम एक File Create करेंगे सबसे पहले हम एक Package Create करेंगे जिस Package के अंदर हम अपनी File को Create करेंगे जिसमें हम User से Input लेंगे तो पहली बाद हम यहाँ पर जाएंगे New Project पर यहां पे हम जावा करेंगे क्योकि हम यूजर से बाद हम क्या करेंग에 हम अप्लिकेशन जावा एक पॉल्डर बना लिया यहां पर इंपूट थैं। तो आप देखेंगे इसका करके क्या कर सकते हैं की यूजर इंपूट का हम यूज कर सकते हैं, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम देखेंगे कि हम कैसे buffer reader के थूजर से input ले सकते हैं, तो buffer reader के थूजर से input लेने के लिए सबसे पहले हमें IO package का use करना पड़ेगा, तो अपने program में हम क्या करेंगे, import करेंगे वो package, import java.io.aster इसमें बहुत सारी buffer input stream इसमें बहुत सारी classes होती हैं तो हम चाहते हैं हम strict लगा दें जिससे जितनी भी सारी classes हैं उन सारी classes के फूर्णाल के अपने प्रोग्राम में हम यूज करते हैं तो IO input हमने यहां पर import करा दिया है आयो package को आयो package import कराने के बाद हम क्या करेंगे सबसे पहले हम बनाएंगे अब आप क्या करते हैं buffer reader class का यूज कर सकते हैं तो सबसे पहले हम object create करेंगे buffer reader का तो buffered बफर्ड रीडर भी इस इस डेफरेंस बरियाबल तो यह हमारा रेफरेंस बरियाबल है buffer reader reader का आर कैपिटल होगा यहां पर buffer reader view is cool to new और उसके बाद हम क्या लिखेंगे buffer reader the same यहां पर हम लिख देंगे buffer reader और इसके अंदर हम input string reader का एक reference पास करेंगे new input stream reader और इसके अंदर हम system class पास करेंगे system.in जिससे हम यहां पर input ले पाए system system.in यहां पर हमने इसको use कर लिया तो उसके बाद हम क्या करेंगे कि अगर हमें users input लेना है सब्सक्राइब एक input लेना चाहते है user से कि वो अपना नाम इंटर करें तो यहां पर हम उस message को print कराने के लिए क्या use करेंगे system.out.println println यहां पर हम एक message display करा देंगे इंटर यूर नेम इंटर यूर नेम हमने यहां पर एक message display करा एंटर यूर नेम और इस message display होने के बाद क्या करेंगा user अपना नेम इंटर करेंगा तो नेम जब वो इंटर करेंगा तो उसके लिए यूजर के हमारा buffer reader में एक method होता है read line method तो read line method क्या करेंगा जो भी user हमारा input लेगा उस input को क्या करेगा एक particular variable में store कर सकता है तो वहां से हम जो user ने input दिया read line method से उसको read कराएंगे और उसके बाद उसको हम एक variable में store करेंगे तो read line method को हम use करेंगे इस वी औपजेट के साथ वी डॉट रीड लाइन हम यूज़ करेंगे यहां पर हमने यहां पर ले लिया तो जो भी user input देगा read line method उसको read कर लेगा तो हमारा input किस type का होगा हमारा input string type को होगा क्योंकि हम यहां पर ने रहे हैं तो इसको एकString type के variable में हम क्या एक करेंगे तो जो भी यूजर ने इंपुट दिया वी डॉटी लाइन इसको रीड किया उसको उठा करें डाल दिया एक इस्टिंग टाइब की वरेबल अब अगर हम क्या करें अब यहां पर देखिए आपका अरर दे रहा है अगर यहां पर जाया देखिया दे रहा है यहां चाहते हैं तो आप कराने के लिए यहां पर क्या कर सकते हैं तो इसको क्या कराना है अब हम को इसे कराना है तो अगेन हम यूज करेंगे system.out.println method यहाँ पर a line हम यहाँ पर use करेंगे और इस line को use करने के बाद हम लोग क्या करेंगे कि इसके अंदर जो भी हमने variable लिया है एनम उसको हम प्रिंट करा लेंगे यहाँ पे एक message लिख देते हैं you have entered यहाँ पर concatenation operator यूज कर लेते हैं you have your name is your name is and यहाँ पर हम कर लेते हैं अब इस program को हम चला के देखते हैं चलाने के लिए आप जहाँ पर अपने फाइल बनाए हैं वहाँ पर right click करेंगे आप और यहाँ पर run file करेंगे तो यह आप से मुझेगा enter your name हमने यहाँ पर name रखा पीटर अगर आप इंटर्मानेंगे तो your name is पीटर तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं इस तरह से आप user input के लिए buffer reader का use कर सकते हैं अभी दूसरा method क्या है आपका scanner class का use करके तो आप read line से चाहे आपको string read करा लिजे चाहाए integer read करा लिजे चाहे डबल या प्रोटाइब की वैली रिट करा लिए हर किसी में आपका read line use होगा और यह acceptable होगा दूसरी हम methodology use करते हैं आपका scanner class का एक नई class बनाते है Java की जिसमें हम क्या यूज करेंगे user scanner नाम की हम एक class बना लेते हैं इसको यहाँ पर create कर देते हैं यूजर स्केर नाम की हमारी class बन गई अगर हम scanner का यूज करेंगे कोई input यूज करना चाहते हैं अपने में लेना चाहते हैं यूजर से तो यह हमारा किस पैकेज में होता है यूटिल पैकेज में class होती है तो सबसे पहले हमें import कराना होगा यूटिल पैकेज को हम क्या यूज करेंगे यूटिल पैकेज हम यूज कर लेंगे जिस से इसके अंदर निकी वही सारी classes और methods को हम यूज कर पाएं यूटिल डॉट एस्टरिक ओकेज़ सो अब इसके लिए हम क्या करेंगे सबसे फखेले हम यहां पर बनाएंगे Public Static Wide Main Public Static Wide Main Public Static Wide Main के बाद हम यहां पर इसमें command line arguments को enter कर देंगे जो की एक string type का array होता है जो की एक string type का array होता है और यहां पर हमने फिर क्या करे लिया अब इसके लिए क्या करना पड़ेगा सबसे पहले आपको scanner class जो की यूटिल package के अंदर रखे रहे हैं उसका object create करना पड़ेगा तो हमने क्या किया इसका एक object create किया sc sc यहाँ पे आपको भी variable reference variable लेख सकते हैं new scanner और यहाँ पे हम pass कर देंगे system.in system.in okay यहाँ पे system.in system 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 system.in हमने यहाँ पे pass कर दिया अब उसके बाद आपको user से जो input कराना है वो यहाँ पे आप message डाल देंगे तो message आप अगर कोई चीज प्रेंट करना चाहते हैं इसके अंदर तो आपकी printing होती है system.out.println के अंदर इसके अंदर आप क्या कर सकते हैं कोई message डिस्पले कर सकते हैं जो भी आप double course में इसके अंदर डालेंगे वो as it is आपका यहाँ प्रिंट हो जाता है और आप उसको directly as output screen पे आप display करा सकते हैं तो println यहाँ पे हमने इसको यूज कर लिया और इंटर यूज करने के बाद हमने यहाँ पे कहा इंटर यूर डेटा इंटर इंटर डेटा इंटर इंटर यूर डेटा और अगर आपको नेक्स्ट लेना है तो यहाँ पर आपस हमें आप एंटर इंटर झैश्याइट करेंगे से डॉट नेक्स्ट आइंटी नेक्स्ट आइंटी यहां पर आप देख सकते हैं बहुत सारे में जब्सक्राइब लेना है नेक्स डबल टाइप लेना है इस भी टाइप के लेना है आपको उस तरह से आप पड़ेगा आप लिए लिए अब उसके बाद अगर हमें इसको करना है तो इसकी लिए भी हमिंग्या करना ओका सिस्टम.out.println यहां पर हम यूज़ कर लेंगे और यहां पर हम अगर वाइल को प्रिंट कराते हैं हमने यहां पर लिखा यहां पर हम इंटर्ड डेटा इस और यहां पर हम कॉंक्ति नेशन और यूज़ कर लेते हैं क्योंकि डबल कोड्स में आपने जो भी लिखा हुआ है यह आपके स्टिंट यूज़ करते हैं यहां पर हम हमने इसको लिख लिया अब आप इसको रन कराके देखिए यहां पर जब आप इसको रन कराएंगे तो रन कराते ही आप पास इंटर्ड डेटा तो हमें इंटीजर टाइप पर देटा लेना है तो हमने यहां पर यहां पर हमने 120 दिया और आप देखेंगे यह इंटर्ड डे आप इसको भी क्या करतेंगे आप double type का क्योंकि by default कोई भी कोई भी आपकी जो value होती है जावा में जो कि आप decimal point में इंटर करते हैं वो double type का समझती है जावा तो यहां पे अगर आप दुबारा से इसको रन कराते हैं तो आपको क्या करना पड़ेगा कोई भी आपको double type की value देने पड़ेगी या decimal type की बने देने पड़ेगी तो 1245 इस वन तो यहां पर हमने दिया 12.12.76 अगर हमने यहां पर दिया तो आप देखेंगे यहां पर क्या होता है यहां पर अगर आप string type की value देना चाहते हैं तो आप यहां पर क्या लिखेंगे next line next line आप next method सबसे पहले आप समझें next method क्या होता है तो यहां पर हमने एक string type की value हमने यहां पर देदी और यहां पर हमने next use किया तो next on next line में difference होता है कि next अगर आप यूज करेंगे तो आप अगर कोई एक syntax लिखते हैं या आप एक से ज्यादा words लिखते हैं तो इस पेस के बाद की value को next आपकर discard कर देता है तो अगर आप यहां पर देना चाहें एक string type में input यहां पर अगर आप देना चाहें search in search in तेन दुलकर दुलकर यह आपके एक string है आप देखिए इसका output के ओल सचीन आ रहा है क्योंकि इसके बाद जैसे ही इसको क्या मिला एक space मिला इसने आगे की value को discard कर दिया तो with spaces value आपका next method आपका string में find out नहीं करता है इस ची अगर आप यूज करेंगे तो इस यह आपका क्या होता है यह value ले सकता है आपकी spaces के साथ अगें अगर आप इसको run कराते हैं इसको run कराने के बाद आप देखेंगे तो यह अगर आप input आपका देते हैं search in तेन दुलकर तो आप देखिए your data entry spaces के साथ है value of account कर लेता है तो यह तरीका होता है दो तरीके होते हैं जो कि very important है आपकी जाओ में बहला तरीका होता है buffer reader का जो कि आप आयो पैकेस को इंपोर्ट करकी यूज कर सकते है रिट डाइन में तर्ट के त्रू और दूसरा तरीका होता है आपका इसके लोग जनरली आपकी स्कानर ग्लास का ही यूज करते हैं और इसके फूर अपनी डेटा को इंपूट करते हैं आई होप कि आपको इस वीडियो समझ में आया होगा और इस इंपूर्ट समझ में आया हो जावागा लाइक करिए हमारे इस वीडियो को इस पेच को थैंक्यू